आज हम इस भागदौड़ भरी ज़िंदगी में इतना बिजी हो गए हैं, इतना बिजी रहने के हम आदी हो चुके हैं कि हमें खुद के बारे में सोचने तक का भी समय नहीं मिलता है। बचपन से ही हमारे दिमाग में यह ठूस ठूस के भर दिया जाता है, खाली दिमाग शैतान का दिमाग, खाली दिमाग शैतान का दिमाग, खाली दिमाग शैतान। क्यों भाई, खाली दिमाग शैतान का ही दिमाग क्यों होगा? भगवान का नहीं हो सकता है क्या? अच्छा, आप मेरे को एक बात बताइए, मेरे पास दो कंटेनर हैं, उनमें से एक चावलों से भरा पड़ा है लबालब, अब उसमें और कुछ रखने की जगह नहीं है, और जो दूसरा कंटेनर है वो बिल्कुल खाली है और उसके ठीक नीचे चावल है, लकड़ी के छोटे-छोटे गुटके हैं, सेब हैं और संतरे के छिलके हैं। इनमें से किसी एक को, दो को, तीन को या जैसा भी आपको उचित लगे उस खाली कंटेनर में भरने हैं। चुनाव आपको करना है कि इनमें से आप क्या भरना चाहते हैं। सेब भरेंगे, चावल भरेंगे, लकड़ी भरेंगे या फिर छिलके भरेंगे, क्या भरेंगे आप पहले? ठीक ऐसे ही हमारे दिमाग भी होते हैं। जब हम खाली होते हैं, कुछ नहीं कर रहे होते हैं, तो हमारे दिमाग में अच्छे बुरे विचार आते रहते हैं। ऐसे में आपको चुनाव करना होता है कि अपने दिमाग को किन विचारों से भरना चाहते हैं, अच्छे से या फिर बुरे से। मैं कहता हूँ खाली दिमाग रखिए, बिल्कुल रखिए। खाली दिमाग रखना कोई बुरी चीज़ नहीं है, लेकिन हाँ, इसमें आपको कचरा नहीं भरना है, इसमें आपको छिलका नहीं भरना है, इसमें आपको फ्रूट्स भरने हैं, इसमें आपको सेब भरने हैं, इसमें आपको अच्छे चीज़ें, अच्छे विचार भरने हैं। खाली दिमाग रहेगा तभी तो उसमें आप कुछ भर पाओगे, खुद की तलाश कर पाओगे, एनालाइज कर पाओगे। खाली समय में आप कोई अच्छी बुक पढ़ सकते हैं, जैसे किसी महापुरुष की जीवनी पढ़ सकते हैं, फेमस प्लेस पे घूमने जा सकते हैं, मोटिवेशनल वीडियोस देख सकते हैं, आउटडोर गेम खेल सकते हैं और भी ऐसे ही बहुत कुछ कर सकते हैं। जीवन में हमेशा ट्वेंटी फोर आवर्स बिजी रहने वालों को तो आप देख लीजिए, कोई बड़ी क्रिएटिविटी नहीं कर पाते ये लोग। जो पहले से भरा पड़ा है उसे आप क्या भरोगे, और जो खाली है, जो खुद के लिए समय देते हैं, उनके लिए तो पूरा संसार पड़ा है उस खालीपन को भरने के लिए। इसलिए मैं कहता हूँ, अपने अंदर की क्रिएटिविटी को मरने मत दीजिए, उसे पंख लगाइए, चुनाव करिए और फिर देखिए उड़ने में क्या मज़ा आता है।